नमस्ते, आप सभी योग जिज्ञासुओं का स्वागत है CEC के gurukul लाइव के कार्यक्रम में। आज हम एक ऐसे विषय पे बात करने वाले हैं जो आप सब लोगों ने सुना होगा। जितना योग शब्द प्रचलित है उतना ही ध्यान शब्द प्रचलित है। बहुत सारे लोग मानते हैं कि योग ही ध्यान है या ध्यान ही योग है। इन दोनों को एक दूसरे का पर्यायवाची मानने का काम भी आजकल चल रहा है। लेकिन योग क्या है और ध्यान क्या है, कैसे योग के अंतर्गत ध्यान आता है, उन सब बातों को हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे, जिसका टॉपिक है वैदिक परिप्रेक्ष्य में ध्यान। तो ध्यान शब्द आते ही सब लोगों को एक लगता है कि एक बिल्कुल पीसफुल सी एक तस्वीर बनती है कि हम आंखें बंद करके बैठे हैं, कमर गर्दन सीधी करके बैठे हैं और हम कुछ चिंतन कर रहे हैं, कुछ विचार कर रहे हैं और लग रहा है कि बिल्कुल शांति की खोज में, या हम कोई भी व्यक्ति गुस्सा होता है, उसका तनाव बढ़ता है, स्ट्रेस लेवल बढ़ता है, तो हम कहते हैं कि तुम ध्यान किया करो। तो ध्यान एक बहुत ही कॉमन शब्द बन गया है जिसको आम बोलचाल की भाषा में सब व्यक्ति जानते हैं। वो ध्यान है क्या, सबसे पहले जानने का प्रयास करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति चाहता तो यही है कि उसका कोई भी कार्य असफल ना हो, बल्कि सभी कार्य कुशलतापूर्वक संपन्न हो। लेकिन क्या ऐसा संभव है कि हम अपने ही सभी कार्यों को बिना गलती किए पूरा कर सकें? इस प्रश्न के साथ ही हम सहयोग, हमारा एक सहयोगी प्रश्न यह है, उठता है कि क्या ऐसा कोई नियम या सिद्धांत है जो हमारे सभी कामों को बिना किसी दुर्घटना के पूर्ण करने में सहायक हो? ऊपर वर्णित इन सभी प्रश्नों का एक ही प्रमाणिक उत्तर है और वो ध्यान है। तो जब ध्यान के विषय में कोई बात आती है तो हम कहते हैं कि बिना ध्यान के किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करना असंभव है। अब आप कहेंगे कि जो असंभव शब्द है इस पे मैंने ज़्यादा जोर क्यों दिया? क्योंकि इसलिए दिया कि जब हम देखते हैं कि संभावना कहाँ है और असंभव और संभव के बीच की जब बात आती है, जब हम कहते हैं कि ये काम असंभव है तो हमें लगता है कि इसको कोई नहीं कर सकता, किसी प्रकार से नहीं किया जा सकता। तो ध्यान भी उसी संदर्भ में है। यदि कार्य के अंदर सफलता चाहिए, कोई भी कार्य हो, ये नहीं कि आपको ओलंपिक में ही मेडल जीतना है या आप कोई और कोई निपुणता प्राप्त करना चाहते हैं, बल्कि यदि आप घर में खाना भी बना रहे हैं तो ध्यान के बिना उस खाने को बनाने में सफल नहीं होंगे। वो खाना उतनी निपुणता के साथ, उतनी गुणवत्ता के साथ नहीं बना पाएंगे जितना कि ध्यानपूर्वक बनाने से वो खाना बनता।
तो जिस भी स्थान पर अधिक दुर्घटनाओं की संभावनाएँ होती हैं, हम आमतौर पर देखते हैं, वहाँ पर एक वाक्य मुख्य रूप से अंकित होता है। क्या किया जाता है? सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। ये आपने वाक्य अनेकों जगह बोर्डों पे लिखा देखा होगा कि जैसे ही सावधानी हटेगी वैसे ही दुर्घटना घटेगी। माने कि कई बार आपने रोड के ऊपर आप जा रहे हैं तो आपने देखा होगा लिखा होता है कि दुर्घटना संभावित क्षेत्र, तो वो दुर्घटना संभावित क्षेत्र में भी कहेंगे कि अतिरिक्त ध्यान आप रखिए, सावधानी से चलिए। तो सावधानी शब्द, अतिरिक्त ध्यान आपने देना है या ध्यानपूर्वक चलें, इस तरह के तमाम शब्द आपको सुनने को मिलते हैं। तो सावधानी हटी दुर्घटना घटी, ये सावधानी ही ध्यान है। मोटे शब्दों में मैं कहूँ तो इस सावधानी को ही ध्यान कहते हैं। अब कहेंगे ये डेफिनेशन तो कहीं पे है नहीं, ये वो डेफिनेशन मैं आपको बता रहा हूँ जो डेफिनेशन हमारे आम व्यक्ति को हम अच्छे से समझा पाएंगे। जो दूसरी ध्यान की डेफिनेशंस हैं, परिभाषाएं हैं, उन परिभाषाओं पे भी बात हम करेंगे, लेकिन मुख्य रूप से एक आम व्यक्ति को योग ध्यान से क्यों जुड़ना चाहिए, क्यों ध्यान करना चाहिए, किस व्यक्ति का ध्यान करना चाहिए, किस पुरुष का, महापुरुष का ध्यान करना चाहिए, या किस मूर्त का ध्यान करना चाहिए, अमूर्त का ध्यान करना चाहिए, उन सभी विषयों पे धीरे धीरे आएंगे। इसलिए हम एक ये भूमिका बना रहे हैं कि ध्यान हर व्यक्ति के लिए ज़रूरी है। ये नहीं कि जिसने संन्यास ले लिया वही ध्यान करेगा, जो घर घर गृहस्थी में रह रहा है उसको ध्यान करने की आवश्यकता ही नहीं है, वो ध्यान कर ही नहीं सकता, उसको ध्यान लगेगा ही नहीं, या जो सामान्य कोई सर्विस में है, कोई बिजनेस में है, उसको ध्यान की आवश्यकता क्या है, वो ध्यान से बिल्कुल परे है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ध्यान के लिए आपको हिमालय पे जाने की ज़रूरत नहीं है। ध्यान तो जो आप काम कर रहे हैं उस काम में वो आपका सौ प्रतिशत होना वो ध्यान है। मैं आपको ये लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ, यदि मेरा ध्यान थोड़ा भी इधर उधर होगा तो मैं या तो कोई शब्द भूलूंगा या मैं कोई वाक्य मिस कर जाऊंगा या कोई डेफिनेशन मिस कर जाऊंगा। मैं उस तरीके से आपको समझाने में समर्थ नहीं होऊंगा जो मुझे डिलीवरी करनी थी या जो मेरी पूरी योग्यता है, मैं उस पूरी योग्यता को आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, मैं डिलीवर नहीं कर पाऊंगा यदि मेरा थोड़ा भी ध्यान इधर से उधर हुआ तो। तो इसको हम कहते हैं सावधानी पूर्वक। यदि सावधानी हटी तो दुर्घटना घट जाएगी। मान लीजिए मैं कोई भी पीपीटी या स्लाइड को भी मिस करूंगा, यदि मैं इधर उधर देखूंगा तो मैं मिस कर सकता हूं, कोई लाइन को मिस कर सकता हूं। इसलिए मेरा पूरा का पूरा जो ध्यान है, पूरी जो सावधानी के साथ मैं इस लेक्चर को दे रहा हूं, सावधानी का मतलब ध्यान है। आगे हम इसको सिद्ध करने का प्रयास करेंगे। जब हम सावधान शब्द का संधि विच्छेद करते हैं ना, तो हमें पता चलता है कि स और अवधान, इन दो शब्दों से मिलकर सावधान बनता है। स प्लस अवधान। स का मतलब होता है सहित, यानी विद, यानी के साथ, और जो बिना किसी व्यवधान के होता है उसे क्या कहते हैं? अवधान। अवधान वो होता है जो व्यवधान के बिना हो। व्यवधान होता है जिसमें कुछ न कुछ गलती हो जाए, कुछ न कुछ दुविधा आ जाए, कुछ न कुछ डिस्टर्बेंस आ जाए, कोई न कोई ऑब्स्टिकल आ जाए, उसको हम व्यवधान कहते हैं। और जब ऑब्स्टिकल नहीं आया, कोई व्यवधान नहीं आया, कोई रुकावट नहीं आई, कोई किसी तरह की परेशानी हमें नहीं आई, किसी तरह का अन्य कोई अवरोध हमारे यदि कार्य में पैदा नहीं हुआ तो वो अवधान है, यानी कि बिना व्यवधान के। जैसे हम कहते हैं ना, मान लीजिए कोई घर में फ़ंक्शन है या कोई आपने घर में कोई शादी समारोह है या कोई आपने कोई फैमिली फ़ंक्शन किया हुआ है और पूरा लॉन में आपने कार्यक्रम किया हुआ है और आप कहते हैं कि हे भगवान, ये कार्यक्रम जो है वो बड़ी बिना किसी व्यवधान के निपट जाए तो अच्छा है, लेकिन आप तभी देखते हैं कि बादल घुमड़ आए हैं और ज़ोर की काली घटाएँ छाई हैं और एकदम से बरसात होने लगती है और फिर बरसात कुछ देर बाद रुक जाती है, आपके मेहमान आते हैं, जैसे तैसे आप कार्यक्रम को कर देते हैं। तो फिर कहेंगे कि कार्यक्रम तो बहुत अच्छा हो गया, हो जाता यदि बारिश ने इसमें हमारे कार्यक्रम में व्यवधान न डाला होता। तो वो जो व्यवधान हम कहते हैं, तो कहते हैं कि व्यवधान यानी कि बाधा, रुकावट, परेशानी या ऑब्स्टिकल जिसको हम कह सकते हैं, तो वो जब आ, नहीं आता, उसका जो अपोजिट है, जो उसका विपरीतार्थक जो शब्द है वो अवधान है। अवधान और व्यवधान दो शब्द हैं। तो जब हम बिना किसी व्यवधान के कोई होता है उसको अवधान कहते हैं, ठीक है, व्यवधान रहित। तो यहाँ पे हम अवधान की बात कर रहे हैं और स की, यानी कि अवधान के साथ। इस प्रकार सावधान शब्द का अर्थ हुआ जो ध्यान के साथ किया जाए, अर्थात जो पूर्ण मनोयोग और सावधानी के साथ किया जाए वो ध्यान है। माने किसी भी कार्य में यदि आपका सावधानी आपने नहीं बरती तो उसमें व्यवधान आना निश्चित है। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ आगे कि सावधानी अथवा ध्यान के साथ किया जाने वाला कार्य सफल होता है, मैंने कहा। इसके विपरीत जिस भी कार्य को करते हुए ध्यान अथवा सावधानी नहीं रखी जाती, उस कार्य का बिगड़ना अथवा उसमें व्यवधान आना या उसमें रुकावट आना या उसका खराब हो जाना तय है, उसमें कोई लगभग नहीं है, पूरी तरह से तय है। फिर चाहे आप रसोई घर में भोजन तैयार कर रहे हों या सड़क पर गाड़ी चला रहे हों, यदि रसोई में भोजन पकाते हुए सावधानी नहीं रखी तो भोजन ढंग से नहीं पकेगा, या तो ज़्यादा गल जाएगा या या कच्चा रह जाएगा, अध पका रहेगा, या फिर आपका हाथ जल सकता है। तो आप कहें ना कि जैसे आप खाना बना रहे हैं, रोटी बना रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं और आपका ध्यान नहीं है तो आपका हाथ आग में जल सकता है। कुछ आप सब्जी बना रहे हैं, उसमें आपने कुछ भी डाला हुआ है तो आपने एकदम से कढ़ाई को छू लिया तो वो आपके हाथ हाथ को नुकसान पहुंचा सकता है। तो फिर आप कहेंगे तुम्हारा ध्यान कहाँ कहाँ था, तो कहेंगे फ़ोन में बात चल रही थी या कुछ और कर रहे थे। तो इस प्रकार का जो आप ध्यान नहीं रहता, माने आप कहीं और आपका मन होता है, उस समय पे आप कहीं ना कहीं गड़बड़ करते हैं। ठीक वही बात मैंने सड़क और रसोई घर के दो एग्जाम्पल इसलिए दिए कि आम व्यक्ति सड़क पर भी चलता है, हर व्यक्ति गाड़ी में सफ़र करता है, चाहे वो ड्राइविंग करता हो चाहे ना करता हो, और हर व्यक्ति का रसोई में जाना होता है, चाहे वो खाना बनाए चाहे ना बनाए, उसको सब पता होता है। मैं खाना नहीं बना रहा तो मेरी माँ खाना बना रही है और खाना बना रहे हैं लोग, तो खाना बनाते हुए सावधानी नहीं रखी तो या तो खाना ठीक से नहीं बनेगा या आपका हाथ जलेगा, या फिर सावधानी यदि आपने रोड पे नहीं रखी तो आपकी सड़क पे दुर्घटना होना तय है, या तो आप किसी से टकराएंगे या आप आपसे कोई टकराएगा। तो ये सावधानी हर मोड़ पे ज़रूरी है। ये केवल रसोई और गाड़ी चलाने में ही नहीं, पढ़ाने से लेकर के, पढ़ने से लेकर के, परीक्षा देने से लेकर के, कुछ भी आप कर रहे हैं, बिना सावधानी के यदि आपने कुछ किया तो निश्चित रूप से आपको नुकसान होगा, आपको तकलीफ़ होगी और वो तकलीफ़ ना हो इसके लिए हमें सावधानी रखनी चाहिए। तो जो सावधान जो शब्द है, सावधानी के साथ हम जो बात कहते हैं, वही मुख्य रूप से आम बोलचाल की भाषा में वो ध्यान कहलाता है। तो इसमें मैंने कहा तो सड़क की दुर्घटना का मैंने एग्जाम्पल दिया, रसोई का मैंने एग्जाम्पल दिया। इसको हम कह सकते हैं कि ये सावधानी ही ध्यान है। व्यक्ति को सावधानी का पालन करने भर की आवश्यकता होती है। किसी भी कार्य की सफलता में ध्यान का और असफलता में ध्यान के अभाव का ही योगदान होता है। माने कोई व्यक्ति सफल है तो उसने वो कार्य ध्यानपूर्वक किया है, यदि कोई व्यक्ति असफल होता है तो वो इसका मतलब उसमें उस कार्य में ध्यान का अभाव था कहीं ना कहीं। अब ये देखिए कि हमारे एक ह्यूमन नेचर है, मानव का स्वभाव बन गया है कि जैसे ही वो कोई असफल होता है किसी काम में या उसको सक्सेस नहीं मिलती है किसी काम में, तो वो ब्लेम करने लगता है अलग-अलग चीज़ों पे। जैसे आजकल एक बड़ा एक बहुत सामान्य सा चला हुआ कि यदि आपको खांसी जुकाम हो गया तो कहेंगे कि क्या हुआ, तबीयत ख़राब हो गई, तो कहें मौसम ही ऐसा चल रहा है या भगवान ने कर दिया, सब फसल ख़राब हो गई, ये हो गया। तो जैसे ही कुछ नुकसान होता है, यानी कि हम हमारे को नुकसान होता है, तो उसमें हम दूसरों के ऊपर उस चीज़ को डाल देते हैं। ये नहीं कहते कि मैं अपना ध्यान रखने में सफल नहीं हुआ, मैंने कुछ खाने में गलती की है, कुछ सुबह ओढ़ने पहनने पहनने में दिक्कत की है, या मैंने अभ्यास नहीं किया, या मैंने नहाते हुए कोई गलती की है, खाना खाते हुए गलती की है, या बाहर का मैंने खाना खाया तो मैं बीमार पड़ा हूँ, तो मेरा गला ख़राब हो। वो अपनी गलती नहीं मानते हम हम मौसम के ऊपर डाल देते हैं कि आजकल मौसम ही ऐसा चला हुआ है। तो ऐसा मौसम है तो सब लोगों को बीमार हो जाना चाहिए था, कुछ ही लोग बीमार क्यों होते हैं? तो इसका मतलब ये है कि उन कुछ लोगों ने सावधानी नहीं रखी, इसलिए वो बीमार हैं, इसलिए वो रुग्ण हैं। तो कोई भी काम की सफलता में ध्यान का और असफलता में ध्यान के अभाव का योगदान होता है, ये निश्चित रूप से आप जान लें। तो ये लेक्चर इसलिए भी ज़रूरी है और ये केवल व्यक्ति योग के व्यक्तियों के लिए नहीं, ये सब व्यक्तियों के लिए आवश्यक है, चाहे वो कोई भी क्षेत्र हो। तो आपको पता चल गया कि हम ध्यान क्यों करें और ध्यान क्या है। तो ध्यान इसलिए करना चाहिए कि क्योंकि हमें ध्यान में सफलता, ध्यान से हमें अपने जीवन में सफलता प्राप्त करनी है, अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है। अब ध्यान का अर्थ और परिभाषा जान लेते हैं। ध्यान का अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है? जो सबसे प्रचलित जो परिभाषा है वह तत्र प्रत्येकतानता ध्यानम। ये योग दर्शन का तीसरे विभूति पाद का दूसरा सूत्र है, इसको हम कहते हैं तत्र प्रत्येकतानता ध्यानम। तो ऑफिशियल जो हम कहें कि जो जो हमारी जो परिभाषा है वो तत्र प्रत्येक तानता ध्यानम योग दर्शन से ली गई है। अब ऐसी ही एक परिभाषा सांख्य दर्शन में भी महर्षि कपिल देते हैं, ध्यानम निर्विषयम मन है, यानी कि जब हमारा ध्यान वो है जब हमारा मन सभी विषयों से रहित हो जाता है। उसके बाद फिर यही जो डेफिनेशन है, ध्यानम निर्विषयम मन है, ये स्कंद उपनिषद भी कहता है। तो स्कंद उपनिषद और सांख्य दर्शन एक ही बात कहते हैं कि ध्यान वो अवस्था है जब हमारा मन जो है वो सभी विषयों से रहित हो जाता, मन में कोई विषय नहीं रहता, तब हमारा ध्यान लगता है। और योग दर्शन में महर्षि पतंजलि कहते हैं तत्र प्रत्येक तानता ध्यानम। अब तत्र प्रत्येक तानता ध्यानम को जानने के लिए जो तत्र शब्द है उसके ऊपर हमें थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। तो तत्र शब्द का अर्थ है कि इससे पहले वाले सूत्र के बारे में बात की है, क्योंकि योग दर्शन द्वारा साइंटिफिकली डिजाइन किया गया है। तो तत्र का मतलब इससे पहले के सूत्र में जो कहा गया उसके बाद, तो इससे पहले का सूत्र क्या है? विभूतिपाद का पहला जो सूत्र है वो है देश बंध चित्त से धारणा, माने अपने चित्त को एक स्थान विशेष पर लगा देना, टिका देना, बांध देना, रोक देना, एक ही जगह पे वो रहे। ऐसा जब हम कर देते हैं, उसके बाद का जो सूत्र कहा तत्र प्रत्येक तानता ध्यानम, जब चित्त को किसी एक स्थान विशेष पे लगाया, स्थान विशेष पे बांध दिया, वहां पे उसको एकाग्र कर दिया, तो वो एकाग्रता जब लंबे समय तक बनी रहे, एक तानता, उस, उस एकाग्रता की एक तानता, एक तानता का मतलब क्या है कि वो लयबद्धता टूट नहीं रही, माने जो कर रहे थे, जो रस आ रहा था उसका आपका कंसंट्रेशन का, वो कंसंट्रेशन बनी हुई है लगातार, उसमें किसी तरह का व्यवधान नहीं आया। तो वो व्यवधान नहीं आया, एक तानता बनी रही। जैसे एक तेल को आप तेल को दूसरे पात्र में डालेंगे और उसकी जो धार जो बंधी रहती है, एक उसमें एक तानता होती है। घी को आप ऐसे ही करेंगे तो एक तानता बन जाती है। तो माने वो एक तानता जहाँ पे आपने चित्त की एकाग्रता की थी, यानी कि आपने धारणा पे जहाँ पे की थी, वो एक तानता बनी रहे और लंबे समय तक वो ध्यान कहलाती। माने ध्यान अलग से कोई टेक्निक नहीं है, अलग से कोई टेक्निक नहीं है, बल्कि धारणा ही ध्यान में कन्वर्ट होती है। तो धारणा क्या है? कंसंट्रेशन। और ध्यान क्या है? मेडिटेशन। ये इंग्लिश के वर्ड में आपको बता रहा हूँ। धारणा है कंसंट्रेशन। तो हमें सारा फोकस कंसंट्रेशन पे करना है कि हमारा कंसंट्रेशन कहाँ हो, हमारी एकाग्रता कहाँ पे है चित्त की, और वो एकाग्रता जब बिना किसी व्यवधान के, बिना किसी रुकावट के जब लंबे समय तक बनी रहेगी, वो ध्यान कहलाएगा। तो ये ध्यान को समझना बहुत ज़रूरी है। आज एक बड़ा, आज का जो दौर है उसमें मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा, लेकिन आप किसी से भी पूछो, आप सबसे ज़्यादा फ्लेक्स, सबसे ज़्यादा जो एडवर्टीज़मेंट है वो सबसे ज़्यादा होगी ध्यान केंद्र, मेडिटेशन सेंटर, हम ध्यान कराएंगे, ज्वाइन our classes, ये बहुत सारे दावे किए जाते हैं। और केवल भारत में नहीं, पूरे विश्व में ऐसी बात है कि आपके अनेकों दावे किए जाते हैं ध्यान सिखाने के। तो योग गुरुओं से ज़्यादा ध्यान गुरुओं की यहाँ पे संख्या है पूरे विश्व में। लेकिन विषय आता है कि ध्यान ऐसे करवाया जाता है क्या?
ध्यान के लिए क्या क्या योग्यताएँ होनी चाहिए आवश्यक क्या क्या उसकी प्री वर्कआउट हैं, उन पे हम सब पे बात करेंगे। लेकिन जितनी भ्रामक धारणाएँ ध्यान के विषय में फैली हैं और ध्यान के नाम पे कुछ और ही पिलाया जा रहा है, जैसे मान लीजिए आप जूस पीते हैं, यदि आप किसी भी फ्रूट का जूस निकाल करके पीते हैं, डायरेक्ट पीते हैं तो जूस हो गया, लेकिन यदि आप फ्लेवर्ड पीते हैं, यानी कि उसमें फ्लेवर मिला हुआ है, उसमें शुगर ऐड है, उसमें और बहुत सारी चीज़ें ऐड होती हैं और वो पैकेट का जूस आप पी रहे हैं, तो वो पिला तो आपको किसी पर्टिकुलर फ्रूट का जूस रहे हैं, बट उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वो उसके नाम पे शुगर पिलाई जा रही है, उसके नाम पे कुछ हो रहा है। तो ऐसे ही योग ध्यान के नाम पे बहुत सारी अलग-अलग उस तरह की उससे जुड़ी हुई चीज़ें पिलाई जा रही हैं। जैसे आजकल बहुत बड़ा कोई ब्रांड होता है तो उसकी कॉपी आ जाती है ना, फर्स्ट कॉपी होती है कि वैसा ही सा दिख रहा है, एक दो स्पेलिंग इधर से उधर वो कर देते हैं, तो वो लग रहा है कि ये वही ब्रांड है, उस तरह की ही उसको लुक दे देते हैं, तो देखने में लगता है कि ये वैसा ही होगा, लेकिन वो बिल्कुल अलग होता है। तो जब चित्त हमारा किसी एक जगह पे लगता है, कंसंट्रेट करते हैं, एक एकाग्रता करते हैं, उस एकाग्रता का लंबे समय तक बने रहना ध्यान कहलाता है। तो इसलिए ध्यान को सीखने से पहले ध्यान के विषय में पूरी तरह से जांचना पड़ेगा, क्योंकि ये जो आजकल तथाकथित योग गुरु या ध्यान गुरु जो ज़्यादा से ज़्यादा आपको मार्केट में दिख रहे हैं, उसके पीछे एक कारण ये भी है, हमारी जागरूकता का अभाव है। हम जागरूक नहीं हैं, हम रिसर्च नहीं करना चाहते, हम शोध नहीं करना चाहते। हमें कोई भी कहता है यदि लंबे बाल रखे हैं, योग की तरह वो दिखता है, तिलक लगा लिया या किसी तरह का भी उसने एक गेटअप लगा लिया ध्यान के लिए, तो हमें लगता है कि बहुत बड़ा ध्यान गुरु होगा या ये सिखाता होगा। लेकिन हमें जांच लेना चाहिए कि ध्यान के विषय में हमारे शास्त्र का क्या कहते हैं, शास्त्रों का क्या प्रमाण है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान का अर्थ भी जान लिया हमने और ध्यान की परिभाषा भी जान ली, स्कंद उपनिषद के अकॉर्डिंग और सांख्य दर्शन के अकॉर्डिंग और योग दर्शन के अकॉर्डिंग। अब इसके बाद हम ये जान लें कि ध्यान करने में चित्त की क्या भूमिका है और मन की क्या भूमिका है। इन दोनों को जाने बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मानना है चित्त और मन एक ही हैं, ऐसा नहीं है। चित्त और मन दो अलग-अलग चीज़ें हैं, इनको अंतःकरण चतुष्टय का भाग माना गया है। मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार, ये चारों को अंतःकरण चतुष्टय कहा गया है और अंतःकरण चतुष्टय में ही दोनों हैं, चित्त और मन। अब मन का कार्य क्या है, चित्त का कार्य क्या है, मन और चित्त में भेद क्या है, ये जान लेते हैं। मन के कार्य और चित्त के कार्य पे यदि हम बात करेंगे तो मन और चित्त के बीच का भेद जो है, अंतर जो है, वो आप ठीक से समझ पाएंगे। मन का कार्य है संकल्प विकल्प करना, इसको उभयात्मक इंद्रिय भी कहते हैं, जो ड्यूल काम करती है, डबल रोल ये प्ले करती है। संकल्प कि क्या ये मैं मुझे काम करना चाहिए, विकल्प कि इसमें ये ना करूँ तो तो क्या करूँ, क्या ना करूँ, इसके बीच की जो उलझन है, वो मन में होती है। मन ही ये बार बार निर्णय करता है, मुझे ये कर लेना चाहिए, मुझे नहीं कर लेना चाहिए, मुझे करना चाहिए कि छोड़ देना चाहिए। इस तरह की जितनी भी चीज़ें होती हैं, वो मन के अधीन होती हैं। तो चित्त क्या होता है? चित्त होता है हमारे विचारों का संग्रह केंद्र। अब विचार क्या होते हैं? हमारे जो हमारे जो भाव होते हैं, जिस प्रकार के भाव, और भाव अब जन्म के नहीं है केवल, भाव बनता है कर्म करने से। माने जो चित्त के जो भाव हैं, वो कर्म प्रधान होते हैं। आपने कोई अच्छा काम किया, आपको अच्छा रिज़ल्ट मिला अच्छा रिज़ल्ट मिला तो आपको खुशी हुई। उस खुशी का जो संस्कार है, वो बन गया। उसको पता चल गया कि हमें ऐसा करेंगे तो हमें ऐसा महसूस होगा। मान लीजिए आपने अपनी मनपसंद का जो आपको खाना है, वो आपको मिल गया और वो खाना बड़ा भी सात्विक भी था, स्वादिष्ट भी था और उसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो भी बहुत अच्छी थी और आपको भूख भी ज़ोर की लगी थी। तो जब आप अपने पसंद का खाना विद न्यूट्रिशन वैल्यू और आपके ताज़ा और सात्विक खाते हैं तो आपको अच्छा लगता है, आपकी भूख शांत हो जाती है। तो जब भूख शांत हुई तो उस भूख के शांत होने से एक संस्कार बना कि ये जो स्वादिष्ट खाना है, ये जो न्यूट्रिशन वैल्यू वाला खाना है, जो सात्विक खाना, ताज़ा खाना है, इसके खाने से मुझे शांति मिली, सुख मिला। तो आपका उस खाने के प्रति एक संस्कार बन गया, ठीक है। ऐसे ही यदि आपको किसी चीज़ से नफ़रत हो गई, एलर्जी हो गई या कोई चीज़ आपको सूट नहीं करती, तो चीज़ दिखते ही आपका जो चित्त है वो खिन्न हो जाएगा। आपको लगेगा कि मैंने ये खाया तो मुझे एलर्जी हो सकती है, मुझे प्रॉब्लम हो सकती है, तो उससे आप बचते फिरेंगे। क्यों? क्योंकि आपका जो अनुभव है वो बुरा हो चुका उसके साथ, तो उस वस्तु के साथ, व्यक्ति के साथ आपका जो संस्कार है वो बुरा बन गया। तो उस बुरा और अच्छा दोनों प्रकार के जो संस्कार हैं वो चित्त का धर्म है, माने चित्त में ही संस्कार आते हैं। तो चित्त हमारे संस्कारों का संग्रह केंद्र है। जैसे बैंक में हम पैसे रखते हैं ना, तो आजकल एक और है, जैसे ब्लड बैंक है, तो उसमें ब्लड की आपूर्ति के लिए लोग जो डोनेट करते हैं ब्लड, वो रखा जाता है स्टोर। किसी ने डोनेट करना होता है, किसी को लेना होता है, तो वो होता है ना कि कोई दान कर रहा है, कोई दान ले रहा है, तो वो ब्लड बैंक होता है। वैसे ही पैसे जब हम बैंक होता है तो सारे उसमें पैसे रखे जाते हैं, उसमें से ज़रूरत पड़ने पे हम निकालते हैं। तो जो बैंक जिस प्रकार से पैसों का संग्रह केंद्र है, वैसे ही चित्त हमारे विचारों का, संस्कारों का संग्रह केंद्र है। तो मन अलग है, संकल्प विकल्प करने का काम करता है, चित्त हमारे सभी संस्कारों को साथ रखता है, ठीक है। तो मन और चित्त में भेद हो गया, लेकिन दोनों अध्यात्म, दोनों ही जो है वो अंतःकरण चतुष्टय के अंग हैं। मन को अब अध्यात्मिक इंद्रिय इसलिए भी कहा गया है क्योंकि कर्मेंद्रियों और ज्ञानेंद्रियों के साथ मिलकर के कार्य करता है मन।
तो मन और चित्त की भूमिका जान लेंगे, तभी जा कर के हम आगे बढ़ पाएँगे। और एक और विषय है, मन का शरीर पे, मन का चित्त पे और चित्त का मन पे इफ़ेक्ट पड़ता है। आप ये कहें कि चित्त और मन एक सिक्के के दो पहलू हैं, दो, दोनों तरफ़ से आप देखें तो एक तरफ़ हेड और टेल है तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई बुराई नहीं है, क्योंकि चित्त और मन मन का चित्त पर चित्त का मन पे बहुत इफ़ेक्ट पड़ेगा। यदि आपका मन व्यथित है तो आपका चित्त भी व्यथित हो जाएगा, और चित्त में कोई व्यथित करने का संस्कार आ रखा है या खुशी, खुश करने का संस्कार आ रखा है तो आपका मन भी प्रसन्न हो जाएगा। चित्त का कोई भाव, पुराना भाव, अच्छा भाव उठ करके आपके पास आ गया तो तुरंत आपका मन प्रसन्न हो जाता है। वहीं चित्त में कोई बुरा भाव आ गया, कोई परेशानी का भाव आ गया, कोई बुरे समय को आपने याद किया तो तुरंत आपका मन खिन्न हो जाता है, दुखी हो जाता है। ऐसे ही यदि मन निर्णय नहीं कर पा रहा संकल्प विकल्प का काम में तो उसका इफ़ेक्ट चित्त पे पड़ता है। तो चित्त में वैसे संस्कार बनते हैं तो वो चित्त और मन एक दूसरे पे गहरा प्रभाव डालते हैं। मान लीजिए आपने किसी बर्तन को गर्म कर दिया एक तरफ़ से तो दूसरी तरफ़ से भी गर्मी है। हाँ, एक तरफ़ से ज़्यादा होगी लेकिन दूसरी तरफ़ से भी पूरी तरह से वो गर्म होगा। जैसे तवे को हम देखते हैं तो नीचे से आग उसमें जलाते हैं, ऊपर रोटी पकाते हैं तो ऊपर से भी गर्म है और नीचे से भी गर्म है, तो लेकिन दो सिरे हैं, एक उसका नीचे का हिस्सा, एक ऊपर का हिस्सा जहाँ पे रोटी बनती है। तो दोनों अलग-अलग होते हैं लेकिन उनका एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल प्रभाव पड़ता है। तो उस प्रभाव को देख समझने के लिए ही हमने मन और चित्त को बताया। तो इस प्रकार से आप ध्यान में जो चित्त और मन की भूमिका है वो जान सकते हैं। मन का आपके नियंत्रण में रहना और चित्त का आपके नियंत्रण में रहना, मन का एकाग्र होना और चित्त का एकाग्र होना, ये दोनों ही सिमिलर सी चीज़ें हैं। सारा का सारा सारी चीज़ें इसके ऊपर इफेक्ट डालती हैं। तो मन और चित्त को आपने समझ लिया, मन और चित्त के भेद को आपने जान लिया, तो आसानी से ध्यान को आप लगा सकते हैं। तो इसलिए ध्यान लगाने के लिए ध्यान में चित्त और मन की भूमिका में हमें बात की। अब ध्यान किसका करें, ये बड़ा अच्छा विषय है। तो ध्यान किसका करें, आजकल अनेकों ध्यान प्रचलित हैं, अनेकों विधियाँ प्रचलित हैं। तो मैं कहता हूँ कि ध्यान करने की वस्तु नहीं है, बल्कि ये स्वतः ही घटित होने वाली एक वस्तु है, मतलब या काम है, वस्तु नहीं कहेंगे हम इसको। तो ध्यान किसका करें, इस विषय पे भी हम बात करेंगे, लेकिन इस व्याख्यान में हम इतना ही जान जानेंगे कि ध्यान क्या है, ध्यान की परिभाषा क्या है, ध्यान ध्यान का सामान्य अर्थ क्या है, और ध्यान में चित्त और मन की क्या भूमिका है, और ध्यान हमें क्यों करना चाहिए, क्यों हम ध्यान करें, क्योंकि हमें सफलता प्राप्त करनी है। तो इससे कोई मायने नहीं कि आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किस तरह का आप काम कर रहे हैं, आपको ध्यान की आवश्यकता हर व्यक्ति को होती है। तो आशा करता हूँ कि आपको ध्यान के विषय में कुछ जो बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है वो इस व्याख्यान के माध्यम से आपको पता चली होगी। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते।